इस वेडियो में मैं आपको बताऊंगा आप किस तरह Windows 10 Laptop में Network and Sharing Center किस तरह open कर सकते हैं तो उसके लिए आपको सबसे पहले Type here to search में enter करना है Control Panel यहाँ पर आपको दिखाई देंगा Control Panel, आपको इसे open करना है और फिर उसके बाद आपको कुछ इस तरह दिखाई देंगा, यहाँ पर आपको Right Side में दिखाई देंगा View By आपको इस पर किलिक करना है Category पर और यहाँ से Large Icons को Select करना है फिर उसके बाद आपको कुछ इस तरह दिखाई देगा और यहाँ पर आपको दिखाई देगा Network and Sharing Center आप यहाँ से उपन कर सकते हैं इस तरह या फिर आप Direct Type Here To Search में Network and Sharing Center टाइप करके उपन कर सकते हैं इस तरह